दूसरे रत्न की बात करते हैं, उसे कहते हैं मोती। मोती जो है ये चंद्रमा का रत्न है। धीरे धीरे शरीर पर असर डालता है, लेकिन बड़ा डीप, बड़ा गहरा असर डालता है। इसीलिए मोती अगर नुकसान करे तो धीरे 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 आदमी डिप्रेशन में चला जाता है। बड़ा गहरा, धीरे धीरे लेकिन बड़ा गहरा असर डालता है। शीत रोग, कोल्ड कफ की प्रॉब्लम, एनीमिया, खून की कमी और रक्तचाप में बड़ा लाभकारी होता है। इसे चांदी में धारण करना चाहिए। मोती को चांदी में राइट हैंड की सबसे छोटी उंगली में पहनना अच्छा होता है। जो लोग बहुत ज्यादा इमोशनल हैं, बहुत ज्यादा भावुक हैं, छोटी-छोटी बातों पर आंखों से आंसू आ जाते हों, ऐसे लोगों को मोती धारण करने से बचना चाहिए। बात करें मूंगे की, मूंगा जो है ये मंगल का रत्न है। ये भी बहुत तेज प्रभाव देता है, बहुत क्विक असर डालता है। अगर आपको कमजोरी रहती हो, अगर आपका कॉन्फिडेंस कमजोर रहता हो या आपको बार-बार बुखार हो जाता हो, तो ऐसे मामले में मूंगा बड़ा फायदेमंद होता है। इसे तांबे की अंगूठी में पहनना बढ़िया होता है। लेकिन जो लोग बड़े क्रोधी हों, जिनको बड़ा क्रोध आता हो, और जो लोग बड़े उग्र हों, क्विक गुस्से में आ जाते हों, ऐसे लोग मूंगा ना पहने तो ज्यादा बेहतर होगा। अगला रत्न है पन्ना। पन्ना जो है ये बुध का रत्न है। मध्यम गति से, न बहुत धीमे न बहुत तेज, मध्यम गति से ये प्रभाव देता है। मानसिक रोग, त्वचा की समस्या और वाणी की समस्या में पन्ना पहनना हमेशा फायदेमंद होता है। पन्ने को सोने या चांदी दोनों में पहन सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगला रत्न है पीला पुखराज, बृहस्पति का रत्न है और यह भी मध्यम गति से ही प्रभाव देता है। शिक्षा के मामले में, ज्ञान के मामले में, पेट के मामले में और कैंसर की समस्या के मामले में इसे पहनना कभी-कभी बहुत फायदेमंद होता है। इसको सोने में पहनना अच्छा होता है, लेकिन जैसा मैं लगातार कह रहा हूं कि कोई भी रत्न पहनने के पहले परामर्श ले ले, सलाह ले ले। अगर आपके अंदर मोटापे की प्रवृत्ति हो, आप बहुत जल्दी मोटे हो जाते हो, तो कृपा करके पीला पुखराज ना पहने।
बात करते हैं अगले रत्न की, उसका नाम है डायमंड, हीरा। शुक्र का रत्न है, बहुत तेज, बड़ा क्विक असर देता है। नपुंसकता के मामले में, इंपोटेंसी के मामले में, दुर्बलता के मामले में, डायबिटीज के मामले में और आंखों के मामले में फायदेमंद होता है। इसे चांदी में या प्लेटिनम में पहनना चाहिए और मध्य आयु के बाद यानी 50 वर्ष के बाद सामान्यतः हीरा नहीं पहनना चाहिए। नीलम की बात करें, खतरनाक पत्थर माना जाता है, शनि का रत्न है और सबसे तेज गति से प्रभाव देता है। अगर न्यूरो प्रॉब्लम है, स्नायु तंत्र की समस्या है, दुर्घटना है, पक्षाघात है, पैरालिसिस है या असाध्य बीमारियां हैं जो ठीक नहीं हो रही हैं, तो उसमें नीलम पहनना बड़ा फायदेमंद होता है। इसे चांदी या लोहे में धारण करना चाहिए, लेकिन बिना पूरी जानकारी के नीलम कभी नहीं पहनना चाहिए। बात करते हैं गोमेद और लहसुनिया की। गोमेद राहु का रत्न है और लहसुनिया केतु का रत्न है। इसे सोच समझकर धारण करना चाहिए, नहीं तो बेवजह बीमारियां बढ़ सकती हैं, बीमारियां बढ़ा देता है। और ख़ास तौर से लहसुनिया, जिसको कैटसाई कहते हैं, अगर आपने गलती से भी पहन लिया और आपको नुकसान कर गया तो आप बीमार नहीं होंगे तो भी बीमार पड़ जाएंगे। एक बात समझ लीजिए, आप अपनी बीमारियों को दूर करने के लिए कोई भी रत्न पहन रहे हो, किसी विद्वान ज्योतिषी से परामर्श लेकर के तभी रत्न पहनिएगा, और परामर्श लेकर के अगर सही रत्न पहने तो आप अपनी बीमारियों को निश्चित रूप से ठीक कर सकते हैं।